उषा, इसके लेखक शमशेर बहादुर सिंह हैं। इनका जन्म 13 जनवरी 1911 में हुआ था और इनका निधन उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। इनका जन्म स्थान देहरादून उत्तराखंड है। इनकी माँ का नाम प्रभुदेई और पिता तारीफ सिंह थे। इनकी प्रारंभिक शिक्षा 1928 में हाई स्कूल हुआ और 1931 में इंटर किए और 1933 में बीए इलाहाबाद से किए। 1938 में एमए करने के बाद वो आगे पढ़ाई नहीं कर पाए। उन्नीस सौ उनतीस में उनकी शादी धर्म देवी से हो गया और 1933 में उनकी जो पत्नी थी उनका निधन हो गया। फिर परिवार वहीन अनिश्चित जीवन में रहने लगे। उनकी वृत्तियाँ रूपाभ, कहानी, माया, नया साहित्य, नया पथ एवं मनोहर कहानियाँ का संपादन कार्य से जुड़े हुए हैं। हिंदी उर्दू कोश की संप्रदान है। 1981 से 85 तक प्रेमचंद्र सृजनपीठ विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन के अध्यक्ष रहे थे। उनकी यात्रा एक बहुत यादगार रहा था। 1978 में सोवियत रूस के यात्रा। उनकी जो कृतियाँ है 1932-33 में लिखना शुरू हुई थी। दूसरा शतक जो है, कुछ कविताएं, कुछ और कविताएं, चुका भी नहीं हूँ मैं, इतने पास अपने, उदित बात बोलेगी, काल मुझसे हो है मेरी, टूटी हुई बिखरी हुई कहीं बहुत दूर से सुन रहा हूँ, सुकून की तलाश। प्रतिनिधि प्रतिनिधि कविताएं स डॉक्टर नामवर सिंह। सभी कविताएं, डायरी, विविध प्रकार के निबंध एवं आलोचनाएं जो फूट का रूप में प्रकाशित हुए हैं। अज्ञा, अर्जुन आदि के समकालीन शमशेर बहादुर सिंह आधुनिक हिंदी कविताओं में स्वच्छ चेतना प्रयोगशील कवि के रूप में दूसरा सप्तक में उदित हुए हैं। उषा पाठ में कवि कहते हैं कि सूर्योदय से पूर्व का आसमान नीले शंख की तरह होती है। भोर का आसमान राख से लिपा हुआ चौके की तरह होता है जो अभी गीला ही है। कवि कहते हैं कि प्रभातकालीन बेला सौंदर्य से समाग्र होती है। कवि ये भी कहते हैं कि भोर का आसमान राख से लिपे हुए चौके की तरह होता है। ऐसा लगता है जैसे कि किसी ने लाल केसर वाली सील को धो दिया है, लेकिन उस पर केसर का आभा दिखाई दे रही है। कभी-कभी ऐसा लगता है जैसे स्लेटे पर लाल खड़िया चौक मल दिया गया है। कवि ये भी कहते हैं कि नीला आकाश मानो नीले जल की भांति प्रतीत हो रही है और सूर्य आकाश में ऐसा प्रतीत होता है जैसे कोई सुंदरी नीले जल से बाहर आ रही हो और उसके गोरे रंग का आभा चारों तरफ फैल रही हो। कवि कहते हैं कि प्रातःकालीन समय सतरंगी होता है और आकाश राख से लिपे हुए चौके की तरह प्रतीत होता है, लेकिन सूर्योदय के बाद उषा रूपी सुंदरी की ललिमा और नीलिमा वाली शोभा नष्ट हो जाती है, अर्थात उषा का जादू खत्म हो जाता है।